यूपी के आगरा में यमुना एक्सप्रेसवे पर एक बस हादसे में उनतीस लोगों की मौत हो गई है और 18 लोग घायल हुए हैं। लखनऊ से दिल्ली आ रही उत्तर प्रदेश रोडवेज की ये जनवरी रथ बस आगरा के झरना नाले में जा गिरी। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर आगरा के जिलाधिकारी एनजी रविवार कुमार, एसएसपी बबलू कुमार पहुँच गए। जिलाधिकारी एनजी रविवार कुमार ने उनतीस लोगों की मौत की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि यमुना एक्सप्रेसवे पर यह बस बैरियर तोड़ते हुए नाले में जा गिरी। ये घटना तड़के करीब चार साढ़े चार बजे की है। ये बस लखनऊ से दिल्ली के आनंद विहार बस अड्डे जा रही थी। प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि ड्राइवर को नींद आने की वजह से ये घटना हुई होगी। मरने वालों में 27 वयस्क, एक 15 से 16 साल की लड़की और एक डेढ़ साल की बच्ची शामिल है। केंद्रीय रेल और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने घटना पर दुख जताते हुए मृतकों को श्रद्धांजलि दी है।